नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम बताएंगे अदरक के लाबकारी टीप्स दोस्तों, अदरक जादातर सर्दियों में इस्तमाल किया जाता है चाई वे सबजी आदी का स्वाद बढ़ाने में ही अदरक का प्रियोग जादतर किया जाता है किन्तु आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अदरक के अन्य बहुत सारे भी फाइदे हैं जो हम में से जादतर लोग नहीं जानते हैं दोस्तों अधरक में बहुत सारे पोशक तत्व पाए जाते हैं पोटेशियम, कार्भोहाइडरेट, सोडियम, कैल्शियम, विटामिन सी, आईरन, विटामिन B6, मैगनीशियम, प्रोटीन, फासफोरस, फाइबर आधी तत्व पाए जाते हैं इतने सारे पोशक तत्वों के नाम सुनकर तो आप समझी गए होंगे कि अदरक कितना गुंकारी है तो आईए दोस्तों जानते हैं अदरक के गुंकारी टिप टिप्स No.1 सरदी और कफ के लिए सरदी और कफ के लिए अदरक का परियोग तो बहुत पहले से किया जाता रहा है इसके लिए अदरक के रस में शहद मिलाकर सेवन करने से सरदी और कफ में बहुत आराम मिलता है टिप्स नमबर टू उल्टी या वमन में पानी में अदरक के कुछ टुकडे डाल कर अच्छे से उबाल ले और फिर उस पानी में नीमबू और शहद मिला कर पीने से बहुत फायदा होता है 5 गराम अदरक में काली मिर्च और काला नमक मिला कर लेने से उल्टी में आराम मिलता है टिप नमबर 3 भूक ना लगने पर बीमारी से उठने के बाद या अपच हो जाने पर भूक नहीं लगती ऐसे में अद्रफ के बार एक टुकडे को काला नमक के साथ खाने से भूक लगती है और खाने की इच्छा भी बढ़ती है इस नमबर 4 अपच की शिकायत में अगर भोजन पचने में दिक्कत आ रही हो खटी ड़कार गैस बढ़जमी हो गई हो तो ऐसे में अद्रफ, नीमबू, सादा नमक और अजवाइन पानी में मिलाकर या चाय बनाकर पीने से लाब होगा यदि पेट में गैस की समस्चा है तो भी अद्रफ, सौफ, इलाइची, ततक काली मिट सब को लेकर पानी में उबाल ले पानी जब आज़ा बच जाए तो उसको पी ले इससे पेट में गैस की समस्चा से राहत मिलेगी टिप्स नमबर 5 रोग परती रोधक्षमता में व्रिद्दी अद्रक हमारी रोग परती रोधक्षमता को बढ़ाता है शरीर को मोसम परिवर्तन में होने वाले वाईरल या सर्दी जुखाम से बचाता है टिप्स नमबर 6 हडियों के लिए उत्तम अद्रक हडियों के लिए बहुती अच्छा है अद्रक हडियों को मजबूती देता है अर्थराइटिस या गठिया रोग में भी अद्रक बहुत लाव देता है इसके लिए 4 चमच पिसी हुई सोत यानि की सूखा अद्रक 2 चमच काला जीरा पिसाब हुआ 2 चमच पिसी हुई काली मिर्च को मिला कर थोड़ा थोड़ा ले इससे अर्थराइटिस में बहुत फाइदा मिलता है अद्रक के सेवन से दात और मसूडे दोनस वस्त रहते है अद्रक में एंटी फंगल ततु पाय जाते है जो की दातों से कीडों को खत्म कर देता है और मसूडों को सुजन से बचाता है पिस नमबर 8 हर्दय के लिए अद्रक के सेवन से हर्दय की कीडिया शीलता बढ़ जाती है अद्रक में एंटी उक्सिडेंट ततु पाय जाते है इससे हर्दय स्वस्त रहता है बहुत अच्छा फील होता है तनाव कम होता है तत ठकान और कमजोरी से भी आराम मिलता है पिसा हुआ सोंट पाउडर यानि सूखा अद्रक काली मिर्च इलाइची और जीरे को पानी में उबाल कर पीने से लाब मिलता है तिफ नमबर 10 अद्रक में अद्रक में अद्रक के फाइदे बंद होता है आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें हम नई नई जानकारिया आप तक पहुँचाते रहें इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तथा वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना भूले धन्यवाद